नमस्कार मित्रों जैसी आरा मित्रों आप सभी का मेरे यूटूब चैनल विराट जयोतिश शिंतन में हार्दिक स्वागत है मित्रों आज का एक संचिप्त वीडियो है रुद्राक्ष के ओपर आज मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा कि किस राशी वाले लोगों को कौन कौन सा रुद्राक्ष धालन करना चाहिए लेकिन पहले एक संचिप्त जानकारी रुद्राक्ष के विशह में तेकि रुद्राक्ष भगवान शिब के आसुनों से इसकी उत्पत्ति मानी जाती है इसलिए ये शिब जी को बड़ा प्रिय है इसकी माला पहनने से मनुष्य को काल का भय नहीं रहता है विश्व भर में ऐसा मैंने सुना है कि रुद्राक्ष की 123 प्रजातियां पाई जाती है जिनमें 25 प्रजातियां तो भारत में ही पाई जाती है भारत की अगर बात करें तो रुद्राक्ष के पेड़ भारत में हिमाले के परवतिये छेत्रों में बि और इसके अलाबा डक्षन भारत नील गिर मेसूर वा रमेशरम में भी पाये जाते हैं भारत नेपाल कि सीमा के तरा ही छेत्रों में भी इसके पीड पौतायत से मिलते हैं धार्मिक और और शदिये दोनों तरह से नेपाल का रुद्राक्ष वित्रों बहुत बहतरीन माना जाता है और यूपी में भी जो प्रेड मिलते हैं वो इसी नेपाली प्रजाती की ही है रुद्राक्ष की प्रकती गर्म और तर होती है ये नीम के समान क्रमिनाशक और ओजप्रद होता है रुद्राक्ष उच्रक्त चाप और मिर्गी में अतियंत लाबदायक होता है चरंक सहिता में और शदी के रूप में उप्योग का रुद्राक्ष के उप्योग का उलेख मिलत यह च्छय रोग में चर्म रोग कुष्ट रोग और कैंसर में भी बहुत लाबकारी पाया गया है रुद्राक्ष चार रंग के होते हैं और रुद्राक्ष के पेड़ होते हैं वह लगभग 50 फिट से लेकर 200 फिट तक लंबे होते हैं और इसके जो फल की गुठली होती है उसके रूप में हमको रुद्राक्ष प्राप्त होता है रुद्राक्ष जो चार रंग में पाई जाते हैं वे श्वेत लाल पीत और कृष्ण यह चार रंग में प्राप्त होते हैं और अब हम सीधे सीधे बात करेंगे किस राश्य वालों को कौन सा रुद्राक्ष धारन करना चाहिए। कुछ लोग यह भी पूछते हैं कि क्या एक से ज्यादा रुद्राक्ष धारन कर सकते हैं तो उत्तर है बिल्कुल धारन कर सकते हैं। कॉंबिनेशन द्धारन किया ब्रुद्राक्ष धारन किया जा सकता है। यसे 5 मुख के साथ हम गउरैश्य शंकर रुद्राक्ष च हुम शिरीगरेश रुद्राक्ष धारन कर सकते हैं। और राशी के नुसर कौन सा रुद्राक्ष जादा फायदे वन रहता है जैसे मेश राशी वालों की बात करें तो इन्हें 3 मुखी पांच मुख्य और 12 मुख्य का रुद्राक्ष धारान करना चाहिए। ब्रिशब राशी वालों को 6 मुखी या 10 मुखी या फिर दोनु एक साथ रुद्राक्ष धालन करने चाहिए। मितुन राशी वालों को 4 मुखी, 11 मुखी या फिर गौरी शंकर रुद्राक्ष धालन करने चाहिए। कर्क राशी वाले लोग दो मुखी रुद्राक्ष और गौरी शंकर रुद्राक्ष धारण कर सकते हैं। सिंग राशी वाले लोग एक मुखी रुद्राक्ष या फिर पांच मुखी या फिर बारे मुखी रुद्राक्ष धारण करें तो बहुत लाब मिलता है। ज्यादा तर एक मुखी का रुद्राक्ष और पांच मुखी का रुद्राक्ष इनको ज्यादा फाइदे बंद रहता है, कन्या राशी वाले चार मुखी रुद्राक्ष और गवरी शंकर रुद्राक्ष धालन करें, तो बहुत फाइदा मिलेगा, तुला राशी वाले छे मु रुद्राक्च भी धारन कर सकते हैं धनु राशी वाले भी एक मुखी पांच मुखी और शिरी गड़ेश रुद्राक्च धारन कर सकते हैं मकर राशी के लोग सात मुखी चौदा मुखी और छै मुखी रुद्राक्च पहने तो लाब होता है कुम्ब राशी वाले जातक सात म मुखी और चव्दा मुखी तिन रुद्राक्छ धारल कर सकते है और अंत मेन varas Marie नात बात है तो रुद्राकी यह यह दो तरह के रुद्राक्छ धारल उग्दा कर सकते हैं इने बहुत लाब मिलेगा तुम्लतरों यह संचिप्त वीडियो मैं यहीं पर समाप्त करता हूं, मिलेंगे अगले वीडियो में फिर किसी नई जानकारी के साथ, तब तक जैजेश याराम, नमस्कार